देखें जरा किसमें कितना है दम।
स्पीच परफॉर्मेंस लेके आ रही है बच्ची, आपकी जोरदार तालियों के बीच दिया।
कि भाई की लाडली है और है हर फिक्र से अनजान, माँ का सपना और पिता का है अभिमान, माँ का सपना और पिता का है अभिमान। नन्ही सी इन परियों की दायरे से बाहर कभी उड़ान नहीं होती, और जितना हम सोचते हैं लड़कियों की ज़िंदगी उतनी आसान नहीं होती, लड़कियों की ज़िंदगी उतनी आसान नहीं होती। नमस्कार, मैं दिया आज आप सभी के सामने लड़कियों की ज़िंदगी के विषय पर स्पीच बोलना चाहती हूँ, तो जो कि इस प्रकार से है। एक छोटी सी मैं लड़की हूँ, कुछ विचार लेकर आई हूँ। एक छोटी सी मैं लड़की हूँ, कुछ विचार लेकर आई हूँ। आंखों में आंसू और दिल में बवाल लेकर आई हूँ। आंखों में आंसू और दिल में बवाल लेकर आई हूँ। आप सभी की मौन साधना नहीं चाहिए, आप सभी की मौन साधना नहीं चाहिए। आखिर क्यों गलत होती है लड़कियाँ, आज बस यही बताइए, आज बस यही बताइए। हाँ, मैं वही छोटी सी दो साल की लड़की हूँ, हाँ मैं वही छोटी सी दो साल की लड़की हूँ जो ये चीख चीख कर कहती थी, मुझे छोड़ दो, मैं उम्र में कच्ची हूँ, मैं उम्र में कच्ची हूँ। हाँ हुआ था शोषण मेरा भी मगर, हाँ हुआ था शोषण मेरा भी मगर, मैं अपनी ज़िंदगी मौत के घाट नहीं उतारूंगी। मैं वो कलयुग की द्रौपदी हूँ, लाज बचाने श्री कृष्ण नहीं बुलाऊंगी, लाज बचाने श्री कृष्ण नहीं बुलाऊंगी। मैं वो कलयुग की द्रौपदी हूँ, लाज बचाने श्री कृष्ण नहीं बुलाऊंगी। धारण कर मैं अस्त्र शस्त्र, मैं खुद ब्रह्मास्त्र चलाऊंगी। और हनुमान जी की भक्त हूँ, ये कहने से कभी ना घबराऊंगी। जो छू ले एक बार मेरी पूंछ, फिर से सरेआम लंका फूक जाऊंगी। मैं कलयुग की द्रौपदी हूँ, लाज बचाने श्री कृष्ण नहीं बुलाऊंगी, लाज बचाने श्री कृष्ण नहीं बुलाऊंगी। टीवी, एसी, फ्रिज और लंबी गाड़ी, इन चार चीज़ों में मैं कल फिर बिक जाऊंगी। आखिर इस दहेज की आड़ में मैं तिल तिल मर जाऊंगी, मैं तिल तिल मर जाऊंगी। क्या पता था मेरे बूढ़े बाप को कि एक दिन ऐसा न्योता आएगा, कि क्या पता था मेरे बूढ़े बाप को कि एक दिन ऐसा न्योता आएगा, जब जवान बेटी के ससुराल से उसका सब ले जाएगा, उसका सब ले जाएगा। अब आप ही बताइए ना, अब आप ही बताइए ना, अदालतों की इस दुनिया में कानूनों का खेल क्यों किया जा रहा है, जबकि यही बताना है सरेआम दरिंदों को, तो जेलों के आदेश भी क्यों दिए जा रहे हैं, जेलों के आदेश भी क्यों दिए जा रहे हैं।
मुझे आगे बढ़ता देख तुम जलन भाव ले आते हो, मुझे आगे बढ़ता देख तुम जलन भाव ले आते हो, आखिर मैं ही वो माँ बहन बेटी हूँ जिसकी वजह से तुम इस दुनिया में आ पाते हो, तुम इस दुनिया में आ पाते हो। धन्यवाद।
KKHD ਇਹ ਅਖਬਾਰ 'ਚ ਵੀ KKHD ਦੀ ਐਡ ਹੈ।
ਮੈਗਜ਼ੀਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹਰ ਪੇਜ ਤੇ KKHD KKHD ਫੇਸਬੁੱਕ ਦੇਖਿਆ KKHD YouTube ਦੇਖਿਆ ਉਹ 'ਚ ਵੀ KKHD
ਮੈਂ ਵੀ ਕੱਲ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਤੇ ਦੇਖਿਆ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ KKHD ਦੀ ਐਡ ਆ ਰਹੀ ਸੀਗੀ। ਇਹ KKHD ਕੀ ਹੈਗਾ?
ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ KKHD ਦਾ ਮਤਲਬ किसमें कितना है दम।
किसमें कितना है दम।
ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪਣਾ ਟੈਲੈਂਟ ਦਿਖਾਉਣ ਲਈ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਟੈਲੈਂਟ ਸ਼ੋਅ ਹੈ।
ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਗੱਲ, KKHD ਵਾਲੇ ਸਾਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਨੇ
ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਨੇ।
ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨੰਬਰ ਕੀ ਹੈ?
90 41 733 733।
90 41 733 733।